फ्रेंड्स, आज एक और Goddess के बारे में आपको बताने जा रही हूँ, जो हम कहते हैं ना कि I wish कि आज मेरी साइड मेरी Lady Luck हो। ओके, सो क्यों बोलते हैं? जब हम जनरली आपने देखा होगा जब हम कोई कंपटीशन में होते हैं, ठीक है, या फिर कोई पहल करने जा रहे हैं, कोई नई चीज़ की शुरुआत करने जा रहे हैं, हम सब चाहते हैं कि हमारा Lady Luck हमेशा हमारे साइड पे रहे और हमारे सारे काम बड़े अच्छे से बनते चले जाएं। तो ये जो goddess Fortune है, इन्हें हम goddess Fortuna के नाम से जानते हैं, अगेन Greek Goddess, ठीक है। जैसे हमने Goddess लिलिथ, Goddess हेकाटे, इनके प्रेयर्स बहुत सारे देखे हैं, सुने हैं, ठीक है, और हम जानते हैं इनके मिरेकल्स, Goddess एफ्रोडाइट, ठीक है। नाउ अभी goddess Fortune के बारे में मैं बता रही हूँ, क्योंकि ना सब चीज़ें अपनी जगह पे हैं। अगर आपका Luck तेज़ है, अगर Lady Luck आपके साथ है, तो आपकी हर चीज़ पॉजिटिव रहेगी, हर काम बनेगा, ठीक है। multiple Wishes मैनिफेस्ट कर सकते हैं सबसे पहले। अच्छा अच्छा इनके बारे का इनके बारे में और डिटेल आगे की वीडियो में बताऊंगी। सिंपल पहले ये जान लेते हैं कि इनके symbols क्या हैं, हम कैसे pray कर सकते हैं इनसे और अपनी Wishes कैसे मैनिफेस्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक तो इनका सिंबल है fortune, व्हील ऑफ fortune, ठीक है। सो व्हील ऑफ fortune या फिर सिंपल व्हील, जो कार्ड के व्हील्स होते हैं वो। तो अभी आप क्या करोगे, एक प्लेन पेपर लोगे, उस पर एक व्हील ड्रॉ करोगे। व्हील कैसे ड्रॉ करना है, सिंपल एक सर्कल बनाया और जैसे लाइंस होती है ना व्हील्स की, वैसे लाइंस बना दी हैं, सिंपल बन गया। अब ये व्हील कौन से कलर से बनाओगे आप, इसको बनाएं रेड कलर से, ओके, रेड हो या ग्रीन हो, दो कलर यूज़ कर सकते हो आप, बेस्ट। बड़ा सा सर्कल बनाएं एक प्लेन पेपर पे और इस व्हील को आप रखो एक टेबल पे या फिर आप फर्श पे बैठ के करो। अपने सामने इस पेपर को रखो, इस पेपर में जो व्हील है, व्हील के बीच में एक मोमबत्ती जलाओगे आप, ओके। मोमबत्ती होगी या तो हरे रंग की या फिर लाल रंग की, ग्रीन या रेड कलर का, ठीक है। ये जलाने के बाद इनको ऑफरिंग में, I mean goddess Fortuna को ऑफरिंग में हम क्या देते हैं, तो इनको ऑफर किया जाता है कॉइन, सिनेमन पाउडर या नेट नटमेग पाउडर, हनी भी ऑफर करते हैं, मिल्क भी ऑफर करते हैं। मैं यहाँ पे आपको Coins बोलूँगी, ओके। नाउ ये जो Coins है ये आपके लिए fortune वाले Coins होंगे। आप ये तीन Coins लोगे, सिर्फ तीन। आप एक का सिक्का लो, पाँच का सिक्का लो, दस का लो, या जिस कंट्री में हो वहाँ जो Coins अवेलेबल हैं वो कॉइन रखो। तीन Coins लोगे आप और तीनों कॉइन को आप इस व्हील के बीच में रख दोगे। कैंडल आपने बीच में जलाई है, मतलब मोमबत्ती के ठीक आगे आप ये तीन आ, सिक्के रखो।
इनको रखने के बाद आप आराम से बैठें और जो हमारा स्विच वर्ड है वो चैंट करना शुरू करें, fortune magic begin now. Okay, fortune magic begin now, fortune magic begin now, fortune magic begin now. इसको आप एटलीस्ट 11 टाइम्स चैंट करो और इसके बाद आप अपनी साइड Lady Luck को आने के लिए रिक्वेस्ट करो, pray करो, ठीक है। आप अपनी हर Wishes के लिए Lady Luck से रिक्वेस्ट कर सकते हो। सपोज मान लो आ, कि आपको 2-3 दिन के बाद इंटरव्यू देने जाना है कहीं जॉब के लिए, तो अब जॉब में इंटरव्यू देने जाने के टाइम पे हम सब चाहते हैं कि Lady Luck हमारी तरफ हो, हमारा fortune बड़ा अच्छा रहे, कि हमारा सिलेक्शन भी हो जाए और सैलरी भी हैंडसम मिले हमें, हैंडसम पैकेज, I mean जितना हम एक्सपेक्ट करते हैं उतना पैकेज भी हमें मिल जाए, सब कुछ बिना नेगोशिएट किए हुए, राइट। तो अभी क्या है, मेरा fortune तो मेरी साइड होना चाहिए ना, मेरी Lady Luck तो मेरे साइड होनी चाहिए ना। तो इसके लिए फिर आप आराम से बैठ करके उसके लिए प्रेयर करो कि मेरा ये इंटरव्यू बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए, तो आप मेरी साइड ही रहोगे, मेरे पास ही रहना उस टाइम पे और मेरे Luck को एनहांस करना, रेज करना। सिंपल अपनी मन की भाषा में, कोई प्रेयर रिटर्न में नहीं दे रही हूँ मैं। आप बैठो, आंखें बंद करो, fortune magic begin now chant करो 11 टाइम्स, इसके बाद अपनी Wishes के लिए pray करो। अब आती है दूसरी चीज़, जैसे मान लो कि आप अपने सपोज आप शादी के लिए बात करने जा रहे हैं, तभी भी आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है Lady Luck की, कि अगर सामने वाले पर्सन अपने घर में बात कर रहे हैं तो उनके पेरेंट्स राज़ी हो जाएं, अगर आप अपने घर में बात कर रहे हो तो आपके पेरेंट्स अप्रूवल दे दें। ये सारी चीज़ों की बहुत ज़रूरत होती है। तो आप पहले से ही इस आ, ये जो सिंपल सा तरीका मैं बता रही हूँ Goddess को कॉल करने का, उनको Invoke करने का, अट्यून करने का उनके साथ और फिर उनसे pray करने के लिए, ये आप शुरू कर सकते हो, ठीक है। मतलब आप अपने पेरेंट्स को अप्रोच करने से पहले आप इसको एटलीस्ट 3 दिन पहले से शुरू कर लो, 3 दिन रेगुलर करो, ठीक है। रेगुलर करने के बाद आप अप्रोच करें। या फिर सपोज़ मान लीजिए आपको आपकी शादी अलाइन हो गई है, डेट वगैरह सब निकल गया है, स्टिल हम हमें थोड़ा डर होता है कि बस शादी हो जाए ठीक से, तो जब तक शादी नहीं हो जाती है तब तक आप इसको कर सकते हो। रोज़ शाम को, दिन में कभी भी बैठ के, कोई टाइम स्पेसिफिक नहीं है, पीरियड्स का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, ओके। इसके अलावा आप यस, ये तो बैठ के आपने प्रेयर किया, ठीक है। प्रेयर करने के बाद आप कैंडल को बुझा के साइड रखोगे, पेपर जिस पे आपने व्हील का ये जो सिंबल बनाया है या व्हील का जो भी डिज़ाइन आपने बनाया है उसको फोल्ड करके आप रख दोगे। इसी पेपर को आप नेक्स्ट बार भी यूज़ कर सकते हो। इनकेस ये पेपर spell करते समय जल जाता है या ख़राब हो जाता है तो आप इस पेपर को हटा दो, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, दोबारा दूसरा पेपर लो, उस पर ड्राफ्ट करो, उसको यूज़ करो। ये जो कॉइन्स हैं ये आपके लिए Luck वाली चीज़ हो गए। इस कॉइन को आपको संभाल के अपने पास रखना है, ठीक है। नाउ ये क्योंकि Goddess को आपने ऑफरिंग में दी थी, ये कॉइन आपके लिए एक तरह से जैसे हम कहते हैं ना कुछ ऑफर करने के बाद हम उसे लेते हैं, वो प्रसाद होता है हमारे लिए, राइट। नाउ वैसे ही ये हमारे लिए ब्लेसिंग हो गया। ये जो Coins हैं ये Goddess की तरफ से ब्लेसिंग मान के आप हमेशा अपने पास रखोगे और इन्हीं Coins को यूज़ करके आप कोशिश करोगे कि आप अपने जब भी आपको ज़रूरत पड़े आप Goddess को कॉल करो और अपनी Wishes के लिए उनसे रिक्वेस्ट प्रेयर करो, ठीक है। अ, अगर ये Coins मान लो कभी खर्च हो गए आपसे, अनजाने में खर्च हो गए, खो गए, कहीं मिल गए, सब में पता नहीं चल रहा, आप नेक्स्ट टाइम फिर से तीन Coins रखिए, उनको यूज़ कीजिए। इन Coins को हाथ में लेकर के कभी भी आप Goddess को कॉल कर सकते हो, अट्यून कर सकते हो। हाथ में लिया, इनकी खनक अच्छी होती है, थोड़ा सा खनका के, और फिर आप सीधा चैंट करो fortune magic begin now, fortune magic begin now, fortune magic begin now. और वो फील करो कि जैसे ही आप ये बोल रहे हो fortune magic begin now, आपका Luck आपके बिल्कुल साथ में आके खड़ा हो गया, Lady Luck आपको प्रोटेक्ट कर रही है, आपके साथ में है, और अभी आपकी मैनिफेस्टेशन में हर तरह से वो आपको हेल्प करने वाली हैं। ओके, सो ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और बहुत मिराकुलस अगेन रहने वाला है। जैसे हमने Goddess हेकाटे की हेल्प ली है बहुत टाइम पे, वैसे ही goddess Fortune को आप लोग अपनी लाइफ में शामिल करो, इनसे pray करना स्टार्ट करो, ताकि ऐसा नहीं हो कि कोई चीज़ हम मैनिफेस्ट तो करते हैं उसमें स्टेबिलिटी नहीं रहती है, ठीक है। अगर Lady Luck आपके साथ है, fortune आपका आपके साथ है, तो हर चीज़ आपके पास आसानी से आ सकती है। multiple Wishes के लिए आप इसमें pray कर सकते हो, ठीक है। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो ये है कि जब भी आप goddess Fortune से pray कर रहे हैं तो बहुत केयरफुल रहने की ज़रूरत है कि आप किसी का भी हार्म करने के मकसद से प्रेयर नहीं कर सकते। आप जब भी, भी अपनी Wishes भी कर रहे हो मैनिफेस्ट, तो ये ध्यान रखें कि आपकी Wishes आपके बेनिफिट के लिए ही है, उसमें कोई नेगेटिव थॉट, नेगेटिव इंटेंशन या कोई मैनिपुलेशंस नहीं है। Because कुछ भी नकारात्मक चीज़ अगर आपने सोच रखी है, सपोज आप थर्ड पार्टी एलिमिनेशन के लिए ये Goddess को कॉल करते हो, मत करना, ये हेल्पफुल नहीं होगा, ओके? क्योंकि किसी के लिए भी अगर हम नेगेटिव सोचते हैं तो ये अल्टीमेटली हमारे लिए रिवर्स हो जाता है। तो हमेशा बड़े पॉजिटिव रह करके और फिर आप goddess Fortune को कॉल करो अपने अच्छे फेट के लिए, ओके, एंड अपनी डेस्टिनी मैनिफेस्ट करने के लिए जो आपकी डिज़ायर्ड डेस्टिनी है, राइट। सो उन सब चीज़ों के लिए आप goddess Fortune को कॉल करो। थोड़ा सा सतर्क रहना इन सब चीज़ों से कि हमें कोई भी नेगेटिव थॉट या नेगेटिव विचार नहीं लाने हैं किसी के भी बारे में। बस अगर आपको अपने पर्सन से शादी मैनिफेस्ट करनी है तो सिंपल है कि बस मुझे अपने पर्सन से शादी मैनिफेस्ट करनी है, मुझे एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स लाने हैं तो मुझे एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स के लिए सोचना है, ठीक है, कि किसी और को नीचा दिखा के मेरा, मैं फर्स्ट आ जाऊं ऐसा नहीं सोचना है, ठीक है। सो बस अपने बारे में, अपने मेहनत से रिलेटेड आप चीज़ें करके goddess Fortune को कॉल करो ताकि वो आपकी हेल्प करें, आपके साथ रहें। कोई भी जो ब्लॉकेजेस, असल में क्या है ना, fortune अगर आता है तो हमारे रास्ते से रुकावटें हट जाती हैं, चीज़ें ईजी हो जाती हैं। तो सब कुछ ईजी करने के लिए आप goddess Fortune को कॉल कर रहे हो। तो इनकी प्रेयर आप कितने दिन कर सकते हो? मैंने जैसा बोला तीन दिन करो, तीन दिन करने के बाद छोड़ो, Goddess को अपने साथ आने दो, फील करो। हर काम के लिए आप कर सकते हो। फिर दोबारा कब कर सकते हो? जब भी आपका मन करे तब भी आप कर सकते हो। अपने कॉइन्स को हाथ में लेकर के Goddess को कभी भी आप, जैसे एकदम से कोई काम है, कोई प्रोजेक्ट आपने स्टार्ट किया है, ऑल ऑफ अ सडन अपने तीन कॉइन्स लो हाथ में, बोलो lady luck please be at my side, fortune magic begin now, fortune magic begin now. इस तरह से बोलो, फील करो जैसे कि अभी आपका ले, आपकी जो Lady Luck है, Fortune है, goddess Fortune है, उनकी ब्लेसिंग्स आपके पास है, ठीक है, Lady Luck आपके साथ है। और अभी जिस भी काम में आप हाथ डालने वाले हो, जिस भी काम को करने वाले हो, उसमें आपको सक्सेस मिलने वाली है। Okay, so I hope this is clear and और कुछ एक्सप्लेनेशन है नहीं, सिंपल सा है ये, एंड इसको करो, that's it. And yeah God bless you all, thank.